पाठ दो, ध्वनि, वर्ण एवं लेखन व्यवस्था। Phones, alphabets and writing system. ध्वनि तथा वर्ण। हर भाषा में दो तरह की ध्वनियाँ होती हैं, स्वर तथा व्यंजन, और इन्हीं दोनों तरह की ध्वनियों के मेल से शब्द बनते हैं। इस तरह यह कहा जा सकता है कि मौखिक भाषा का आधार भाषा की ध्वनियाँ या फोन्स होती हैं। इन्हीं ध्वनियों को लिखकर व्यक्त करने के लिए कुछ लिखित चिन्ह बना लिए जाते हैं। इन्हीं लिखित चिन्हों को वर्ण या अल्फाबेट्स कहते हैं। ध्यान रखिए, वर्ण किसी ध्वनि का लिखित रूप है तो ध्वनि उस वर्ण का उच्चरित रूप। स्वर तथा व्यंजन ध्वनियाँ। स्वर। स्वर वे ध्वनियाँ हैं जिनके उच्चारण के समय मुख से बाहर निकलने वाली वायु के रास्ते में किसी भी प्रकार की रुकावट पैदा नहीं होती। व्यंजन। व्यंजन वे ध्वनियाँ हैं जिनके उच्चारण में उच्चारण अवयव, जीभ या ओंठ मुख में विभिन्न स्थानों पर वायु के रास्ते में रुकावट या अवरोध पैदा करते हैं। वर्ण तथा वर्णमाला। वर्ण। उच्चरित ध्वनियों को लिखित रूप में प्रस्तुत करने के लिए जिन लिपि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, वे वर्ण कहलाते हैं। वर्णमाला। जिस तरह अनेक फूलों को एक स्थान पर रखकर तथा एक धागे में पिरोकर माला बनाई जाती है, उसी तरह प्रत्येक लिपि के वर्णों को एक साथ एक स्थान पर रखकर अध्ययन किया जाता है। इसे ही वर्णमाला कहते हैं। सभी स्वर तथा व्यंजन ध्वनियों के वर्णों को जब एक क्रमबद्ध तरीके से एक स्थान पर रखकर सिखाया जाता है तो समस्त वर्णों का वह समूह वर्णमाला कहलाता है। स्वरों के लिए दो तरह के वर्ण। हमारी वर्णमाला में कुल ग्यारह स्वर हैं। ये सभी स्वर शब्दों में स्वतंत्र रूप से भी बोले जाते हैं और व्यंजनों के साथ मिलाकर भी बोले जाते हैं, जैसे ईख, ऊन, अनार, आग, ओस आदि शब्दों में ई, उ, अ, आ, ओ स्वर स्वतंत्र रूप में बोले गए हैं। लेकिन किसान, दुकान, काला आदि शब्दों में व्यंजन तथा स्वरों को मिलाकर बोला जाता है। मिलाकर लिखे जाने के लिए बनाए गए ये स्वर वर्ण ही मात्रा वर्ण या मात्रा चिन्ह कहे जाते हैं। चूँकि अ स्वर तो प्रत्येक व्यंजन वर्ण में शामिल ही है, अतः अ को छोड़कर शेष सभी के लिए अलग वर्णों की व्यवस्था की गई है। व्यंजनों के साथ मिलाकर लिखे जाने वाले स्वर वर्णों को मात्रा चिन्ह कहा गया।
अतिरिक्त वर्ण क परंपरागत वर्ण। एक अनुस्वार। ध्यान रखिए, अनुस्वार एक आश्रित नासकीय व्यंजन है। इसे वर्णमाला में अ के ऊपर बिंदु लगाकर अंग के रूप में दिखाया जाता है। यह वर्ण एक ऐसी नासकीय व्यंजन ध्वनि के लिए प्रयुक्त होता है जिसका उच्चारण अलग से स्वतंत्र रूप में नहीं किया जाता। दो, अनुनासिक। अनुस्वार यदि एक प्रकार की व्यंजन ध्वनि है तो अनुनासिक एक प्रकार की स्वर ध्वनि। प्रायः हम जब भी स्वरों का उच्चारण करते हैं, वायु केवल मुंह के रास्ते से ही बाहर निकलती है, लेकिन स्वरों का उच्चारण करते समय जब वायु मुंह के साथ-साथ नाक के रास्ते से भी बाहर निकलती है तो वे स्वर अनुनासिक कहलाते हैं। तीन, विसर्ग। वर्णमाला में विसर्ग को भी अ के साथ लगाकर अह के रूप में दिखाया जाता है, पर है यह भी एक व्यंजन ध्वनि। ख, आगत ध्वनियां तथा उनके वर्ण। आगत शब्द का अर्थ होता है आई हुई, अर्थात आगत ध्वनियां वे ध्वनियां हैं जो हिंदी में विदेशी भाषाओं से आ गई हैं। हिंदी में अरबी, फारसी, तुर्की, अंग्रेजी आदि अनेक भाषाओं के शब्द आ जाने के कारण ऐसी ध्वनियां आ गई हैं जो पहले से हिंदी में मौजूद नहीं थी। इनमें स्वर ध्वनियां भी हैं तथा व्यंजन ध्वनियां भी। इनके लिए हिंदी में नए वर्ण भी विकसित किए गए हैं। ये ध्वनियां तथा उनके वर्ण इस प्रकार हैं। आगत स्वर अ, ball, shawl, doctor, coffee, doll आदि। आगत व्यंजन ज, फ। हिंदी की लेखन व्यवस्था या वर्तनी। एक मात्रायुक्त वर्ण। हिंदी में हम जिस तरह व्यंजन और स्वर को मिलाकर बोलते हैं, उसी तरह व्यंजन और स्वर को मिलाकर लिखते भी हैं। इसीलिए मिलाकर लिखे जाने वाले स्वरों के लिए अलग वर्ण विकसित किए गए हैं। इन्हीं वर्णों को मात्रा चिन्ह कहा गया। दो, संयुक्त व्यंजन तथा उनका लेखन। जब दो या दो से अधिक व्यंजन किसी स्वर के साथ मिलाकर बोले जाते हैं तो वे संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। जैसे गन्ना, मिट्टी, क्या शब्दों में क्रमशः न जमा न, ट जमा ट तथा क जमा य संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन श, त्र, ज्ञ। संस्कृत में कुछ संयुक्त व्यंजनों के लिए एक वर्ण वाले चिन्ह बनाए गए हैं। हिंदी की वर्णमाला के अंत में आने वाले क्ष, त्र तथा ज्ञ ऐसे ही वर्ण हैं। इन वर्णों की रचना निम्नलिखित ध्वनियों के मेल से हुई है।
क्ष यह वर्ण क जमा श व्यंजन ध्वनियों का संयुक्त रूप है, जैसे रक्षा, शिक्षा, कक्षा, दक्ष, यक्ष आदि। त्र यह त जमा र व्यंजन ध्वनियों का संयुक्त रूप है। हिंदी की मानक वर्तनी के अनुसार इसका मानक रूप है त्र, जैसे यात्रा, पत्र, पुत्र आदि। ज्ञ यह ज तथा अ व्यंजन ध्वनियों से मिलकर बना है, पर हिंदी भाषा भाषी इसका उच्चारण ज्ञ के रूप में करते हैं, जैसे आज्ञा, ज्ञानी, प्रतिज्ञा आदि। वास्तव में आज्ञा शब्द का उच्चारण आज्ञा के रूप में किया जाता है। हमने सीखा वर्ण उच्चारित ध्वनियों के लिए निर्मित लिखित चिन्ह हैं। स्वर वे ध्वनियां हैं जिनके उच्चारण में मुख से बाहर निकलने वाली वायु बिना किसी अवरोध के बाहर निकल जाती है। व्यंजन वे ध्वनियां हैं जिसके उच्चारण में मुख से बाहर निकलने वाली वायु के मार्ग में अवरोध उत्पन्न किया जाता है। अनुस्वार एक ऐसा नासिक्य व्यंजन है जिसका अपना कोई निश्चित रूप नहीं है। अनुनासिक वे नासिक्य स्वर हैं जिनके उच्चारण में वायु बिना किसी रुकावट के मुंह तथा नासिका दोनों मार्गों से बाहर निकलती है। विसर्ग का उच्चारण हिंदी में समाप्त हो गया है और इसे भी ह के रूप में ही बोला जाता है। आगत व्यंजन है ज तथा फ तथा आगत स्वर है औ।